So hey guys, welcome back to another video. और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं इसी L G G eight X का वायरलेस चार्जिंग टेस्ट, जो कि यहाँ पर मेरे पास है। यहाँ पर रेगर की तरफ से आने वाला टेन वाट का एक वायरलेस चार्जर। अब एक्चुअली में मैंने इस L G G eight X को कुछ दिनों पहले इसके वायर्ड चार्जर यानी इसका जो सिक्सटीन पॉइंट टू वाट वाला चार्जर है उससे भी एक चार्जिंग टेस्ट किया था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो को भी आप जाकर ज़रूर देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। लेकिन यहाँ पर हम करने वाले हैं इसी दस वाट के वायरलेस चार्जिंग चार्जर से इसको चार्ज और देखेंगे कि कितना टाइम लगेगा। ऑब्वियसली बहुत ही ज़्यादा टाइम लगने वाला है। तो यहाँ पर सारा कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पर मैंने जो चार्जर का इस्तेमाल किया है, जो यहाँ पर एडेप्टर का इस्तेमाल किया है, वो है यहाँ पर सैमसंग की तरफ से यहाँ पर पंद्रह वाट वाला एक फास्ट चार्जर। या ऑब्वियसली आप कोई सा भी चार्जर लगाएंगे बट एट the end इसको देना तो दस ही वाट का आउटपुट है, तो इसलिए मैंने यहाँ पर इसको ही लगाना ज़रूरी समझा। बीच में मैंने केबल बदल दी क्योंकि यहाँ पर मुझे लग रहा था कि केबल स्लो होगा। बाकी की कहानी आपको इस वीडियो में पता चलेगी। और हाँ, यहाँ पर जो मैं केबल यूज़ करने वाला हूँ इसको यहाँ पर पावर देने के लिए, वो यहाँ पर मैंने बोट का एक केबल इस्तेमाल किया है, तो ये भी काफ़ी अच्छा केबल है। तो जो रिजल्ट है वो आपको आगे इस वीडियो में पता चल जाएगा। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं होगी, मैंने पार्ट पार्ट में इसको डिवाइड किया है तो आप वीडियो से बोर ना हो जाए, इसलिए मैंने इसको छोटा कर दिया है। तो हेलो गाइस, मेरा नाम महेश और आप देख रहे हैं geekmahi. अगर आपको ऐसे टाइप के वीडियोस देखना पसंद है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। तो चलिए इस चार्जिंग टेस्ट को स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये हो गया मेरा टाइमर और ये हो गया केबल जिसको मैं अपने इस वायरलेस चार्जर में लगाऊंगा। और जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं, ये हो गया अडाप्टर जो कि सैमसंग की तरफ से आता है, पंद्रह वाट का ये अडाप्टर है। और यहां पर मैं इसको जल्दी से यहां पर सब कुछ प्लग इन कर देता हूं। और आप यहां पर देख सकते हैं, ये हो गया रेगर की तरफ से आने वाला टेन वाट का एक वायरलेस चार्जर जिस पे मैं इसको रख कर चार्ज करूँगा। तो अब यहाँ पर बारी है इसको प्लग इन करने की, और अब यहाँ पर मैं जल्दी से जल्दी सभी चीज़ों को यहाँ पर प्लग इन कर देता हूँ। तो प्लग इन करने के बाद जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर ग्रीन ग्रीन लाइन ब्लिंक हो रही है। तो यहाँ पर अब बारी है इसको यहाँ पर टाइमर को स्टार्ट करने की। यहाँ पर तो मैंने इसको टाइमर को स्टार्ट कर दिया है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये चार्जर से कनेक्ट होने के बाद ही ये यहाँ पर इसमें चार्जिंग स्टार्ट हो गई है। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अब यहाँ पर मैं इसको बीस मिनट के बाद आपको दिखाऊं इसका रिज़ल्ट। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ये बीस मिनट पूरे होने ही वाले हैं और बीस मिनट के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये दस परसेंट, सिर्फ दस परसेंट इसकी चार्जिंग यहाँ पर हुई है। और यहाँ पर अब चालीस मिनट के बाद जैसा कि आप यहाँ पर तो अगले चालीस मिनट के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं उन्नीस परसेंट इसकी बैटरी चार्ज हुई है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगले बीस मिनट बाद इसकी जो बैटरी है वो यहाँ पर उनतीस परसेंट चार्ज हो चुकी है। तो यहाँ पर अग, अब यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने इसके केबल और एडेप्टर को चेंज कर दिया, क्योंकि यहाँ पर मुझे लग रहा था कि ये सब कुछ स्लो था। और ये हो गया मी का केबल। और यहाँ पर अब एक घंटे और बीस मिनट के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं उनतालीस परसेंट इसकी बैटरी चार्ज हो गई है। एक घंटे चालीस मिनट बाद इसकी बैटरी अड़तालीस परसेंट यहाँ पर चार्ज हो गई है। तो ये काफ़ी स्लो है यहाँ पर। अब मैं आपको बताऊँ तो दो घंटे बीस मिनट बाद इसकी जो बैटरी है वो छियासठ परसेंट यहाँ पर चार्ज हो गई है और अब भी इसको एक घंटे अट्ठाईस मिनट बाकी है। और दो घंटे चालीस मिनट बाद पचहत्तर परसेंट यानी पचहत्तर परसेंट इसकी बैटरी चार्ज हो गई है। और अब यहाँ पर देख सकते हैं कि अगले तीन घंटे बाद इसकी बैटरी सिर्फ और सिर्फ चौरासी परसेंट चार्ज हुई। तो जैसा कि आपने यहाँ पर देखा, मैंने इसमें बीस बीस मिनट पे टाइमर को सेट किया हुआ था ताकि मैं आपको क्लियर आइडिया बता पाऊँ कि ये बीस मिनट पे कितने चार्ज हो रहे हैं। एक्चुअली में मैंने जब तीन घंटा हुआ तो इसको मैंने देखा कि ये बयालीस परसेंट फिर भी बता रहा था और अस्सी परसेंट अस्सी परसेंट इसकी बैटरी चार्ज हो चुकी थी। तो वहाँ पर मैंने इसके चार्जिंग टेस्ट को स्टॉप कर दिया। क्यों? क्योंकि मैं बोर हो चुका था और मुझे नींद भी आ रही थी, क्योंकि मैं वीडियो रात में बना रहा था। तो मैं बता दूं कि कुल मिलाकर इसकी जो चार्जिंग टेस्ट है यहाँ पर यही रिजल्ट निकल कर आता है कि तीन घंटे बयालीस मिनट का ये टोटल टाइम लेता है आपके इस L G G eight X को चार्ज करने के लिए। तो मेरे ख्याल से कि जो इसका वायर्ड चार्जर यानी कि जो सोलह पॉइंट दो वाट वाला चार्जर है, अगर आप इससे इसको चार्ज करेंगे तो कुछ ज़्यादा ही फास्ट आपकी बैटरी चार्ज हो जाएगी। उतना भी फास्ट नहीं होगी बट फास्ट हो जाएगी चार सिवाय चार घंटे लगाने से। अब मैं तो कहूँगा कि आप इसी एडेप्टर को यूज़ कर लीजिए, अदरवाइज़ ये एडेप्टर अगर आपके एल जी स्टोर में अवेलेबल होगा तो वहाँ से भी जाकर आप इसको परचेस कर सकते हैं। फिलहाल मैंने इसको चार्जिंग केबल डॉट इन से ख़रीदा था, तो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा कि आप ऐसे किसी वेबसाइट से जाकर ख़रीदें। आपको मैं रिकमेंड करूंगा कि आप ऑथराइज्ड एल जी के सर्विस सेंटर पे ही जाकर चार्जर को ख़रीदें। मुझे तो बहुत टाइम लग गया और मैं आपसे नहीं कहूंगा कि आप वायरलेस चार्जर से इसको चार्ज करें। स्टिल अगर आपके पास टाइम हो, अगर आप रात में लगाकर इसको सो जाते हैं तो बेटर है, तो इसको आप चार्ज कर सकते हैं। अदरवाइज़ अगर आपको जल्दी चार्ज करना होगा तो मैं तो कहूँगा आप इस एडेप्टर का या केबल केबल का इस्तेमाल करें ताकि आपकी जो बैटरी है वो जल्दी चार्ज हो पाए। यहाँ पर मैं एक टेस्ट और भी लेकर आने वाला हूँ बहुत ही जल्दी, जहाँ पर मैं आपको जो Qualcomm quick charge four support करते हैं यानी कि जो सत्ताईस वाट वाले चार्जर होते हैं उनके ऊपर भी मैं वीडियो प्लान कर रहा हूँ कि इसके ऊपर बनाऊँ और देखना चाहता हूँ कि उससे इसमें कितना टाइम लगता है, वो, वो आपको आगे आने वाली वीडियो में पता चल जाएगा। तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।